Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes. और भाई आज ये अपनी हो जाएगी पांचवी क्लास, किसकी? कंप्यूटर की। तो जो लोग हमारे साथ बाद में जुड़े हैं या पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं, तो मैं आप लोगों को बता दूं कि हमारी चार क्लासेस पहले हो चुकी हैं कंप्यूटर को लेके। आप हमारी केवीएस कंप्यूटर की प्लेलिस्ट में जाओ, प्लेलिस्ट सेक्शन में आप वहां पे इस वीडियो के बाद वो चारों वीडियोस भी जरूर देखना, ठीक है ना। आपको पता होगा कि prt की अगर बात करें केवीएस में तो दस नंबर की कंप्यूटर आती है। अगर मैं tgt की बात करूं तो दस नंबर की कंप्यूटर आती है। अगर मैं pgt की बात करूं तो दस नंबर की कंप्यूटर आती है। मतलब हर पोस्ट पे दस नंबर की कंप्यूटर जो है केवीएस आपसे पूछता है। और हमने अपने ये जो चार क्लासेस हुई हैं उसमें prt का लास्ट ईयर का जो आपका क्वेश्चन पेपर था कंप्यूटर का वो सॉल्व किया है, और हमने tgt वाला सॉल्व किया है। pgt का रह गया, वो भी अगले आने वाले टाइम में हम कर लेंगे, ठीक है ना। तो उससे हमें क्या पता लगा है कि केवीएस प्रैक्टिकल क्वेश्चनों पे ज्यादा जोर देता है। केवीएस जो है इन दस में से कम से कम छह या सात क्वेश्चन प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन पूछता है। तो इसी वजह से एक प्रैक्टिकलिटी में शॉर्टकट कीज भी बहुत बड़ा रोल निभाते हैं। क्यों? क्योंकि ये माउस का काम खत्म कर देते हैं। और आप क्या करते हैं, आप अपने कीबोर्ड से ही शॉर्टकट कीज को यूज करके अपना काम जो है वो करते रहते हैं। तो ये भी एक प्रैक्टिकल चीज का बहुत बड़ा रूप है। तो आज हम जो है अपनी इस वीडियो में प्रैक्टिकल शॉर्टकट कीज जो हैं उन पे बात करने जा रहे हैं। मैंने पंद्रह क्वेश्चंस लिए हैं, पंद्रह सेलेक्टेड क्वेश्चंस हैं। उसके बाद थोड़ा सा शॉर्टकट कीज का और भी एक चीज़ है जो मैंने लिखी हुई है, वो डिस्कस करेंगे। एक थ्योरी पार्ट है छोटा सा लास्ट में, तो भैया चिपक जाओ उस टाइम वीडियो से और आंसर करने स्टार्ट कर दो कि पंद्रह में से कितने नंबर बनते हैं। देखो शॉर्ट जो कंप्यूटर चलाता है, जो लैपटॉप चलाता है, उन लोगों को इसके बारे में काफ़ी कुछ पता होगा, ठीक है ना। और जो नहीं चलाते भैया वो अपने नोट्स बना लेना, उन्हें बहुत काम आने वाले हैं, क्योंकि मैं हंड्रेड परसेंट कह रहा हूं कि या तो prt या tgt एक क्वेश्चन जरूर बनेगा, हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन बनेगा शॉर्टकट कीज से, ठीक है ना। चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो जो अपनी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं, the shortcut key to open my computer. आपने कंप्यूटर खोला, आप आ गए वहां पे स्क्रीन पे आ गए, विंडो पे आ गए, उसके बाद आपको माई कंप्यूटर खोलना है बिना माउस को यूज किए। तो आप क्या करेंगे, आप सीधा जो विंडो लोगो है उसको दबाओ और उसके साथ ई दबाओ, सिंपल सा, ठीक है ना। विंडो लोगो जो होता है ना आपका, ऐसे बना हुआ होता है, ऐसे एक ये वाला लोगो होता है आपका, ठीक है ना, ऐसे की होगी, उस पर ये विंडो लोगो बना होगा, इसको दबाओ प्लस ई वाला बटन, तो क्या होगा आपका, आपकी सीधी माई कंप्यूटर वाली जो फाइल होती है, माई कंप्यूटर जो होता है वो खुल जाएगा, ठीक है जी, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, Question number two, how to close the console. अगर कुछ भी खुला हुआ है आपका तो उसको कैसे क्लोज करते हैं, ये तो बहुत कॉमन है और बहुत फ्रिक्वेंटली यूज किया जाता है। अगर आप लैपटॉप या कंप्यूटर यूज करते हैं तो आपको इसका आंसर अच्छे से पता होगा। जल्दी भाई कमेंट करो फटाफट। सेकंड का आंसर ए होगा कंट्रोल प्लस सी, बी होगा ओल्ट प्लस सी, सी होगा एफ फोर की दबानी है आपको सिर्फ, या डी होगा ओल्ट प्लस एफ फोर की। जल्दी बताओ इसका आंसर क्या होगा फटाफट। देखो ऐसा तो है नहीं कि ये रीजनिंग या मैथ्स कर रहे हैं इसमें टाइम लगेगा, इसमें खटाखट आंसर करते रहो। इसका आंसर है ओल्ट plus F four. आपने अगर लैपटॉप यूज करते हैं, कंप्यूटर यूज करते हैं, तो आपको पता होगा कि हम कई बार जो है, आपका जो एक क्रॉस बना होता है ना, बिल्कुल साइड में यहाँ पे क्रॉस बना होता है, इसको नहीं दबाते। हम क्या करते हैं, ऑल्ट प्लस एफ फोर दबाते हैं, और जैसे ही हम ऑल्ट प्लस एफ फोर दबाते हैं तो वो चीज़ क्या होती है, बंद हो जाती है। तो सिंपल सा याद रखो, कोई भी कंसोल खुला हुआ है, कोई भी चीज़ खुली हुई है, अगर उसको हमें बंद करना है तो क्या होता है, alt plus F four. Even though मैं आपको चीज़ बता दूं, अगर आप अपनी विंडो पे हैं, आपने बिल्कुल सिंपल सी एक स्क्रीन खोली हुई है और उसके बाद आपको स्विच ऑफ करना है, मतलब कि एक तरह से शट डाउन करना है अपना कंप्यूटर, शट डाउन बोलेंगे यहाँ पे, आपको क्या करना है, कंप्यूटर शट डाउन, और आपको शट डाउन माउस से नहीं करना, आपको कीबोर्ड से करना है। तो simple alt plus F four दबाओ और आपका शट डाउन का जो है वो एरो आ जाएगा और एरो आके अपना एंटर कर दो, है ना। शट डाउन वाली विंडो खुल जाएगी, उसके बाद सीधा एंटर दबा दो, आपको माउस यूज करने की जरूरत पड़ेगी ही नहीं। तो ठीक है, कोई भी कंसोल को क्लोज करने के लिए, बंद करने के लिए क्या यूज करते हैं हम, ऑल्ट प्लस एफ फोर। चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, आज का third question, to display the start menu. Start menu display करने के लिए क्या दबाते हैं जी, फटाफट बताओ। ऑल्ट प्लस एस दबाते हैं, कंट्रोल प्लस एस दबाते हैं, कंट्रोल प्लस स्केप दबाते हैं, या control plus alt plus escape दबाते हैं। जल्दी बताओ क्या होगा, जल्दी फास्ट। आपको पता होगा कि अगर हमने कोई भी विंडो खोली हुई है और उससे हमें बाहर आना है तो हम क्या करते हैं, ई एस सी स्केप दबा देते हैं, तो हम उससे बाहर आ जाते हैं, ठीक है। लेकिन यहां पे पूछा है कि to display the start menu, start menu को डिस्प्ले करने के लिए हमें क्या दबाना है, तो जल्दी बताओ भाई। थर्ड का ए है, बी है, सी है या डी है, फटाफट आंसर कर दो। शॉर्टकट पे आज एक नंबर पक्का कर लेंगे हम यहाँ पे अपना। बिल्कुल इसका आंसर होगा सी, कंट्रोल प्लस स्केप। अगर आप कंट्रोल प्लस स्केप दबाते हैं तो आपको क्या करते हैं, आप सीधा सीधा स्टार्ट मेन्यू को खोल लेते हैं। और ये चीजें ना अगर आपके पास लैपटॉप या कंप्यूटर है तो करके देखना, बाद में मजा आएगा, उससे और ज्यादा सीखोगे, है ना, और ज्यादा आंसर आएंगे निकल के आपके, ठीक है जी। चलिए, and friends if you are watching this video for the first time और आप केवीएस में तैयारी कर रहे हैं for the post of PRT and TGT, तो एक नंबर मैं लिख रहा हूं आपके सामने eight six three eight double zero double eight three two. इस नंबर पे सिंपल सा मुझे अपना नाम लिख के आप व्हाट्सएप कर देना, ताकि मैं आपको अपने व्हाट्सएप ब्रॉडकास्ट चैनल से जोड़ सकूं। टाइम टू टाइम जो हम तैयारी कर रहे हैं पिछले दो महीने से, आपके पास लिंक्स या नोटिफिकेशंस वगैरह आ सके वीडियो के। नीचे डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा, आप साथ साथ में उसे भी ज्वाइन कर लो, वहां पे भी ये सारी चीजें आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी, ठीक है जी। चलें नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number fourth, the shortcut key to delete the selected item permanently without placing the item in the recycle bin is. देखो हम कोई भी चीज डिलीट करते हैं कंप्यूटर से, वो कहाँ जाती है, वो सीधी जाती है रिसाइकल बिन में। जो लोग कंप्यूटर यूज करते हैं, जो लोग लैपटॉप यूज करते हैं, उन्हें बहुत अच्छे से पता होगी ये चीज। लेकिन यहां पे क्वेश्चन क्या कह रहा है कि वो शॉर्टकट की कौन सी है कि अगर आप कोई डिलीट कर रहे हो वो चीज, वो रिसाइकल बिन में ना जाके परमानेंटली डिलीट हो जाए, परमानेंटली, तो उसका आंसर बताओ क्या होगा। शिफ्ट प्लस डिलीट होगा, डिलीट होगा सिर्फ, एफ टू की दबानी है, या ये तीनों तरीके से ऑल ऑफ the above, या तीनों तरीके जो है काम करते हैं उस चीज के लिए। जल्दी से आंसर करो भाई। फोर्थ का आंसर ट्वेंटी, फोर्थ का आंसर वन होगा, मतलब कि ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा। जल्दी जल्दी आंसर करेंगे फटाफट, फास्ट ऑल ऑफ यू, क्योंकि देखो इसका आंसर पता है तो पता है, नहीं पता है तो नहीं पता है। तो मैं बता दूं इसका आंसर है आपका शिफ्ट प्लस डिलीट। अगर आप शिफ्ट प्लस कोई भी चीज आप सेलेक्ट करते हो, कोई भी फाइल वगैरह आपने सेलेक्ट की हुई है और उसको आप सीधा सेलेक्ट करने के बाद शिफ्ट प्लस डिलीट दबाते हो, तो वो आपसे कहेगा कि क्या आप इसको परमानेंटली डिलीट करना चाहते हो। परमानेंटली डिलीट का मतलब है वो रिसाइकिल बिन में नहीं जाएगा। तो ये बड़ा ही अच्छा शॉर्टकट किया और एक दो एग्जाम में पूछा गया आज से पहले, तो आज से शायद बहुत लोगों को ना पता हो तो मैं बता देता हूँ, इवन उन लोगों को ना पता हो जो लैपटॉप जो है फ्रिक्वेंटली यूज करते हैं, ठीक है ना, उनको भी नहीं पता होगी ये चीज। तो अपने नोट्स में इस चीज को लिख लेना। हाँ जी, अब अपना लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, to open task manager the shortcut keys. Task manager को खोलने की शॉर्टकट की क्या है? कई लोगों को पता होगा टास्क मैनेजर क्या होता है, और simple as it is question आ सकता है आपका कि टास्क मैनेजर को खोलने की शॉर्टकट की क्या है। क्या एक control plus shift plus escape है, या इसका बी होगा control plus alt plus escape, या कंट्रोल प्लस स्केप होगा, या ओल्ट प्लस स्केप होगा। तो पांचवे का ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा। जल्दी से आंसर करो, फिफ्थ का आंसर क्या है फटाफट, फिर मैं बताऊंगा कि आप सीधे सीधे बिना माउस का यूज किए हुए टास्क मैनेजर शॉर्टकट की से कैसे खोल सकते हैं। फटाफट आंसर करो भाई। आज थोड़ा सा शोर भी आ रहा होगा पीछे से क्योंकि घर के पास जो है कुछ काम चल रहा है, पता नहीं है ना, तो उसको थोड़ा सा माइंड मत करना, इग्नोर करना, अपने क्वेश्चनों पे ध्यान रखो। हाँ जी, फटाफट आंसर करेंगे। फाइव का ए है, बी है, सी है या डी है। अगर आपको सीधे सीधे टास्क मैनेजर खोलना है तो टास्क मैनेजर खोलने के लिए आप सीधे सीधे कंट्रोल शिफ्ट प्लस केप दबाएंगे, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा ए। ठीक है जी, चले नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, question number six. Control plus W is use to. अब आपने बहुत सारे सुने होंगे, कंट्रोल प्लस वी सुना होगा पेस्ट करने के लिए, कंट्रोल प्लस सी सुना होगा, कंट्रोल प्लस एस सुना होगा सेव करने के लिए, लेकिन कंट्रोल प्लस डब्ल्यू जो है बहुत कम बच्चों ने सुना होगा। ये किस चीज के लिए यूज किया जाता है ये बताना है आपको। हाँ जी, ये open a saved window, open a new file, open a new window या ओपन अ न्यू प्रोग्राम, इनमें से क्या होगा इसका आंसर? सिक्स का ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा? जल्दी जल्दी बताओ फास्ट, ठीक है, वीडियो ज्यादा लंबी नहीं करेंगे, फटाफट आंसर करेंगे जल्दी से। सिक्स का ए है, बी है, सी है या डी है, ठीक है ना। कंट्रोल प्लस डब्ल्यू किस चीज के लिए यूज किया जाता है? कंट्रोल प्लस डब्ल्यू यूज किया जाता है to open a new window. तो ध्यान रखना, एक नई विंडो खोलने के लिए हम कंट्रोल प्लस डब्ल्यू का यूज करते हैं, ठीक है। Open a new file control plus N होता है। तो बहुत सारे इनके अलग अलग होते हैं, वो लास्ट में मैं एक बार बताऊंगा आपको एज अ होल, ठीक है। Question number seventh, Which of the following shortcut key is used to check the spelling? Star question है, बहुत बहुत सारे पेपर में पूछी जाती है कि स्पेलिंग चेक करने की शॉर्टकट की क्या है। F one, sorry, F two है, एफ इलेवन है, एफ सेवन है, एफ फाइव है। जल्दी जल्दी बताओ भाई, जल्दी जल्दी फास्ट बताएंगे कि स्पेलिंग चेक करने की, स्पेलिंग चेक करने की जो है आपकी आ, की कौन सी है, F two, F eleven, F seven या एफ फाइव। ठीक है भाई, इसका आंसर है एफ सेवन। अगर आप सीधा सीधा एफ सेवन दबाते हैं तो क्या होगी, स्पेलिंग खुल जाएगी आपकी। अगर आपने गलत की हुई है तो वो ठीक बता देगा कि ये ऐसा होगा, लेकिन उसके लिए क्या करना पड़ेगा, आपको वो वर्ड जो है वो सेलेक्ट करना पड़ेगा। कोई भी वर्ड सेलेक्ट करो, उसके बाद अगर आप एफ सेवन दबाते हैं तो वो आपको बता देगा कि इसकी स्पेलिंग सही है या गलत है। तो स्पेलिंग चेक करने की शॉर्टकट की क्या है, एफ सेवन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं फटाफट। Question number eight, shortcut to close a document. Shortcut to close a document, एक डॉक्यूमेंट को क्लोज करने का शॉर्टकट क्या है। अब इसमें बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, बच्चे दबा देते हैं ओल्ट, ओल्ट एफ फोर, क्योंकि क्लोज पूछा है, कोई भी डॉक्यूमेंट क्लोज करने के लिए सही बात है भाई, ओल्ट एफ फोर मैंने बताया भी था, कोई भी चीज अगर बंद करनी है तो क्या करते हैं, ओल्ट एफ फोर है उसका। लेकिन ओल्ट एफ फोर उस विंडो को बंद कर देता है, उस विंडो से बाहर निकाल देता है। अगर मैं सिर्फ डॉक्यूमेंट की बात कर रहा हूं, यहां पे ध्यान देना है, close a document, close a document. और इस क्वेश्चन को हमने जस्ट अभी एक मिनट पहले डिस्कस किया है, ये देखो, ये रहा कंट्रोल प्लस डब्ल्यू, तो ये इसी का आंसर होगा आपका क्या, इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। ठीक है, तो सी ऑप्शन जो है कंट्रोल प्लस डब्ल्यू जो है आपका क्लोज भी करता है किसको, विंडो को। तो ये इसका भी शॉर्टकट है। तो दो शॉर्टकट हो जाते हैं कंट्रोल प्लस डब्ल्यू के, एक हो जाता है अपना कंट्रोल प्लस डब्ल्यू यूज होता है to open a new window, आप विंडो भी जो है उससे ओपन कर सकते हैं और उससे जो है आप एक विंडो क्लोज भी कर सकते हैं, डॉक्यूमेंट जो होता है वो भी क्लोज कर सकते हैं। करके देख लेना, आपका आंसर जो है इससे आ जाएगा। तो कंट्रोल प्लस डब्ल्यू के जो दो फंक्शन है दोनों आपको याद रखने हैं। ठीक है जी, चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ लेते हैं। What is the correct combination of keys to find text on a document? कोई भी टेक्स्ट ढूंढने के लिए एक डॉक्यूमेंट पे इनमें से शॉर्टकट की कौन सी है? Alt plus F four, Alt plus T, Control plus F या कंट्रोल प्लस एच। जल्दी बताओ भाई। Shortcut key to create, sorry, what is the correct combination of keys to find text on a document? जल्दी बताओ।
हाँ जी, फास्ट करेंगे आंसर, और इसका आंसर हो जाएगा आपका कंट्रोल प्लस एफ। करके देख लेना, कोई भी अगर आपने डॉक्यूमेंट खोला हुआ है और उसमें कोई भी आपको ढूंढना है, मान लो कि बहुत सारे हैं, वर्ड लिखा हुआ है, बहुत सारे पूरे दस पंद्रह पेज हैं, उसमें आपको अंकित ढूंढना है कि अंकित कितनी जगह है, तो आप सिंपल सा एक काम करेंगे, आप क्या दबाएंगे, कंट्रोल प्लस एफ दबाएंगे, एक विंडो खुलेगी, उसमें आप अंकित लिख दो कि अंकित मुझे सर्च करना है, तो जितने भी अंकित होंगे दस या बीस पेज पे वो सारे अंकित आपके खुल के सामने आ जाएंगे। तो कोई भी टेक्स्ट फाइंड करने के लिए हम क्या दबाते हैं, कंट्रोल प्लस एफ। ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं अपना, question number tenth, shortcut for redo an action is. आपने अंडू सुना होगा और अंडू का पता है आपको, कंट्रोल प्लस जेड होता है, ये होता है कंट्रोल प्लस जेड। रीडू का क्या है, रीडू का आंसर करो, रीडू का क्या होगा? कंट्रोल अंडू का तो पता है हमें, अंडू बहुत कॉमन है, अंडू का सबको पता रहता है, लेकिन जब बात आती है रीडू की तो रीडू के बारे में बहुत कम बच्चों को जानकारी होती है। हाँ जी, बात जल्दी जल्दी फास्ट करेंगे कि रीडू का जो है वो क्या होगा। रीडू का होता है कंट्रोल प्लस वाई। ठीक है, याद रखना है, अगर आपसे रीडू का शॉर्टकट पूछा जाता है तो रीडू का जो शॉर्टकट होगा वो कंट्रोल प्लस वाई होगा, कंट्रोल प्लस जेड अंडू का होता है, तो यहां पे मिस्टेक मत कर देना। ठीक है, चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे चले। Question number eleven, what is the shortcut to change the font? A control plus F, B control plus alt plus F, C control plus shift plus Y या D control plus shift plus F. इनमें से क्या होगा? क्या करना है, शॉर्टकट बताना है चेंज द फॉन्ट का, कि आपको अगर फॉन्ट चेंज करना है तो उसका शॉर्टकट क्या होगा। जल्दी जल्दी आंसर करो भाई फटाफट। हाँ जी जल्दी बताएंगे इसका आंसर क्या है। इलेवेंथ का ए है, बी है, सी है, डी है। ठीक है, चलिए इसका जो आंसर होगा वो होगा D, control plus shift plus F. अगर आपको चेंज द फॉन्ट करना है, अगर फॉन्ट जो है जैसे ये लिखे हुए हैं ना, what is the shortcut, ये एक फॉन्ट में लिखा हुआ है, एरियल फॉन्ट में लिखा हुआ है। अगर आपको ये चेंज करना है, अपना फॉन्ट चेंज करना है, तो हम क्या यूज करेंगे, हम करेंगे control plus shift plus F, तो वहां जाएगा, उसके बाद आप अपना जो है फॉन्ट चेंज कर सकते हैं, सिंपल सा। ठीक है जी, अदरवाइज आपको माउस यूज करना पड़ेगा और माउस यूज तो करना नहीं है शॉर्टकट कीज में। Question number next, by which shortcut we can increase the font size of the selected text. आपने देखा होगा हम सेलेक्ट कर लेते हैं टेक्स्ट ऐसे करके, जैसे मैंने सेलेक्ट कर ली, ठीक है, अब मैंने सेलेक्ट तो कर ली सिंपल सी, अब मुझे क्या करना है कि इसको इधर बढ़ाना है और सेलेक्ट करना है, मुझे यहां तक टेक्स्ट तक सेलेक्ट करना है, इससे आगे आना है, मेरे को यहां तक सेलेक्ट करना है, लेकिन मुझे माउस का यूज नहीं करना। अब मैं कैसे करूंगा, अब मैं कैसे करूंगा, तो मैं सिंपल सा कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस ये वाला एरो जो होता है, ग्रेटर देन का एरो जो होता है, ये दबाऊंगा तो वो आगे बढ़ता रहेगा, और अगर मैं स्मॉलर देन का ये वाला एरो दबाऊंगा तो वो इस तरफ घटता रहेगा फिर, ठीक है ना।
इस वाले एरो से इस तरफ बढ़ता रहेगा और इस वाले एरो से उसके पीछे वाला बढ़ता रहेगा। सिंपल सी बात है। बात समझ आई? मैं फिर बता देता हूं, जब भी हम कोई चीज सेलेक्ट करते हैं, जैसे मैंने ये चीज सेलेक्ट की है, लेकिन मुझे ये ज्यादा सेलेक्ट करनी है, यहां तक करनी है, ऑफ तक सेलेक्ट करनी है और मुझे माउस यूज करना नहीं है, तो उसकी शॉर्टकट क्या होगी? उसका शॉर्टकट होता है आपका control plus shift plus arrow, ये वाला। तो हम आगे की तरफ चलेंगे और अगर इस वाले एरो को यूज करेंगे तो हम पीछे की तरफ चलेंगे। सिंपल है भाई, समझ आ गया। चलिए क्वेश्चन लेते हैं नेक्स्ट, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। हाँ जी, इसका आंसर करो जल्दी से फिर। Question number thirteen, the key F twelve opens a what? ये सेव एज डायलॉग खोलती है डायलॉग बॉक्स को, या ओपन वाला डायलॉग बॉक्स खोलती है, ये क्लोज वाला डायलॉग बॉक्स खोलती है, सेव वाला डायलॉग बॉक्स खोलती है। सिंपल सा, एफ ट्वेल्व अगर आप दबाते हैं तो वो क्या खोलती है? वो सेव एज वाला डायलॉग बॉक्स खोलती है, ओपन वाला डायलॉग बॉक्स खोलती है, क्लोज वाला डायलॉग बॉक्स खोलती है, या सेव वाला डायलॉग बॉक्स खोलती है। जल्दी जल्दी आंसर करेंगे। थर्टीन का ए है, बी है, सी है, डी है। और लास्ट में मुझे बताना जरूर कि पंद्रह में से आपके नंबर कितने बने एक्चुअल में, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ये खोलती है आपका सेव एज वाला डायलॉग बॉक्स। अगर आप एफ ट्वेल्व दबाते हो सीधा तो आप जो भी फाइल पे काम कर रहे हो उसका जो सेव एज वाला डायलॉग बॉक्स होता है आपका, सिंपल सा वो खुल जाता है कि आपको ये डेस्कटॉप पे सेव करना है, आपको ये जो है इस वाली फाइल में सेव करना है, यहाँ पे ई वाली जो होती है आपकी उसमें सेव करना है, सी में करना है, डी में करना है, वो सारी चीज़ें वहाँ पे बताता है, डाउनलोड्स में करना है, कहाँ सेव करना है। तो सेव एज वाला जो डायलॉग बॉक्स है वो एफ ट्वेल्व से खुल जाता है। चलिए क्वेश्चन नंबर लेते हैं fourteenth. What is the shortcut key to open a new tab in the same window? Super question है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जब मैंने पढ़ा था मुझे बहुत अच्छा लगा था पढ़ने में कि अगर आपने एक विंडो खोली हुई है, मान लो मैं कहता हूं कि आपने गूगल खोला हुआ है कुछ भी, ठीक है, आप उस पर काम कर रहे हैं और आपको साइड में एक और खोलना है गूगल, है ना, उस पर कुछ देखना है, तो आप क्या दबाएंगे? आप कंट्रोल प्लस टी दबाएंगे, कंट्रोल प्लस एन दबाएंगे, कंट्रोल प्लस के या कंट्रोल प्लस क्यू। फोर्टीन का आंसर करो भाई। फोर्टीन का ए होगा, बी होगा, सी होगा या डी होगा, फटाफट आंसर करेंगे, ठीक है। फोर्टीन का ए है control plus T, B control plus N, C control plus K या डी कंट्रोल प्लस क्यू। अगर मैं एक विंडो पे काम कर रहा हूं और मुझे एक नई विंडो खोलनी है, ओपन अ न्यू टैब, एक नया टैब खोलना है मुझे, तो कैसे होगा? सिंपल सा है भाई, कंट्रोल प्लस टी। टैब से याद रखो कि जब नया टैब खोला जाता है कंट्रोल प्लस टी किया जाता है, ठीक है जी। चलिए आज का जो है लास्ट क्वेश्चन ले लेते हैं फटाफट। लास्ट क्वेश्चन है वो which shortcut key is used to select all, select all text. इनमें से किससे हम सेलेक्ट ऑल टेक्स्ट कर लेते हैं? कंट्रोल प्लस ए से, कंट्रोल प्लस वी से, कंट्रोल प्लस जेड से या कंट्रोल प्लस सी से? जल्दी जल्दी बताएंगे। इसका फिफ्टींथ का ए होगा, बी होगा, सी होगा, डी होगा। जितने भी लोग कंप्यूटर या लैपटॉप यूज करते हैं वो खटाखट इसका आंसर कर देंगे कि सेलेक्ट ऑल हम कैसे करते हैं कोई भी चीज, जल्दी बताओ। तो इसका आंसर है सिंपल सा कंट्रोल प्लस ए, जैसे ही हम दबाते हैं तो वो सेलेक्ट ऑल हो जाता है। कंट्रोल प्लस वी होता है आपका पेस्ट के लिए, कंट्रोल प्लस सी होता है आपका कॉपी के लिए और कंट्रोल प्लस जेड होता है आपका अंडू के लिए, ठीक है। और कंट्रोल प्लस ए हो गया आपका सेलेक्ट ऑल। कोई भी चीज अगर सेलेक्ट ऑल करनी है तो सिंपल सा कंट्रोल प्लस ए दबाएंगे। बताओ जी पंद्रह में से कितने नंबर बने। आज की क्लास थोड़ी सी डिस्टर्ब रही, एक तो बाहर से भी आवाज आ रही है कुछ और थोड़ा सा आज डिस्टर्बेंस रहा, ठीक है ना, कोई नहीं, उसको आगे हम ध्यान रखेंगे, लेट नाइट ही बनाएंगे। देखो जैसे अभी शोर आया, क्योंकि ये वीडियो मैं अभी बना रहा हूँ, नौ बजे मेरे को पोस्ट करनी है और right now it is eight thirty two, तो आठ बत्तीस हो रहे हैं, रात का टाइम मतलब शाम का टाइम है, तो शोर वगैरह थोड़ा सा ज़्यादा है आज, क्योंकि ये वीडियो रह गई थी मेरी। तो भाई देखो अब मोस्टली मैं वीडियोस जो है लेट नाइट बनाता हूँ, आज दिन में बना रहा हूँ तो आज इसमें शोर हो गया और घर पे भी नीचे भी थोड़ा शोर आ रहा है, तो इस चीज़ को थोड़ा सा माइंड मत करना, जल्दी जल्दी आंसर करो कि पंद्रह में से आपके कितने बन रहे हैं। और इस तरीके की सीरीज ये चलती रहेगी शॉर्टकट कीज़ पे भी, क्योंकि शॉर्टकट कीज़ बहुत होती हैं। लेकिन आज जो मैंने पंद्रह शॉर्टकट कीज़ किए हैं, आप यकीन नहीं मानेंगे इसमें मैंने एक से डेढ़ घंटा लगाया इन्हें ढूंढने में, इन, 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 इनको ही। क्योंकि क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन मैं हर को ऐसे बना सकता हूँ कि कंट्रोल प्लस ए किसके लिए यूज होता है, वी किसके लिए यूज होता है, जेड किसके लिए होता है, सी किसके लिए होता है, उसमें होगा क्या, टाइम वेस्ट होगा आपका सिर्फ। मुझे अच्छे सेलेक्टेड क्वेश्चन लाने थे आप लोगों के सामने जो अभी तक आपने नहीं पढ़े हैं, ठीक है। पंद्रह में से स्कोर बता देना आप कितना हुआ। अब चलते हैं एक बार आगे भी मैं कुछ है मेरे पास, खटाखट उसको पढ़ लेते हैं और आज की वीडियो फिर खत्म करते हैं। देखो जी कुछ शॉर्टकट कीज मैंने फिर ऐसे लिख ली थी। कंट्रोल प्लस ए जो है वो सेलेक्ट ऑल के लिए यूज होता है, कंट्रोल प्लस सी जो है वो कॉपी के लिए यूज होता है, कंट्रोल प्लस एक्स कट के लिए यूज होता है। कट का शायद ही बहुत कम बच्चों को पता होगा कि जो कट, कट के लिए हम यूज करते हैं वो कंट्रोल प्लस एक्स यूज करते हैं, ठीक है। कंट्रोल प्लस वी जो है पेस्ट के लिए यूज करते हैं, कंट्रोल प्लस जेड अंडू के लिए यूज करते हैं, और रीडू का मैंने बताया था आपको, रीडू के लिए क्या करते हैं, कंट्रोल प्लस वाई, ठीक है। ये सारी चीज याद रखनी है, इनके नोट्स बड़े अच्छे से बना लेना आप, ठीक है। उसके बाद अगर बोल्ड करनी है कोई भी चीज तो कंट्रोल प्लस बी करते हैं बोल्ड करने के लिए, अंडरलाइन के लिए कंट्रोल प्लस यू है आपका, कंट्रोल प्लस आई है अगर आपको टिल्ट करना है, इटैलिक करना होता है, वो तिरछा करना होता है, अगर ये सीधा है ओपन, इसको मेरे को तिरछा करके लिखना है, ऐसे करके लिखना है, तो क्या करेंगे, कंट्रोल प्लस आई दबा लेंगे इल, इटा, इलेक्ट, अ, क्या है इटैलिक के लिए। उसके बाद ओल्ट प्लस टैब जो होता है उससे क्या होता है, साइकिल बिटवीन ओपन एप्लीकेशंस, ठीक है, वो खुल जाती है ओल्ट प्लस टैब से। और ओल्ट प्लस एफ मैंने बताया था, क्विट प्रोग्राम हो या क्लोज करंट विंडो, कोई भी चीज हो, उससे क्या होता है, ओल्ट प्लस एफ से क्या होता है, वो चीज बंद हो जाती है। और ध्यान रखना है ओल्ट प्लस एफ फोर में और कंट्रोल प्लस डब्ल्यू में फर्क है। ये विंडो क्लोज करता है, ये पूरी पूरी विंडो मतलब वो ये डॉक्यूमेंट क्लोज करता है कंट्रोल प्लस डब्ल्यू, और ये पूरी पूरी विंडो या कोई भी चीज़ है उसको पूरा बंद कर देता है ऑल्ट प्लस एफ। तो एफ फोर, इन दोनों में ये डिफरेंस है, ध्यान रखना है, ठीक है जी। ये बात होगी अपनी, ये लिख लेना अपने नोट्स में इसके बाद बना के। एक और चीज़ छोटी सी वो भी डिस्कस कर लेते हैं, फिर खत्म हो जाएगा अपना ये। हाँ जी, एफ वन जो है वो हेल्प के लिए यूज होता है, एफ टू जो है वो रीनेम या सेलेक्टेड ऑब्जेक्ट है उसके लिए यूज होता है, एफ थ्री आपका फाइंड ऑल फाइल्स के लिए यूज किया जाता है, एफ फोर आपका open files list drop down in dialogues उसके लिए यूज होता है, F file, F five use होता है रिफ्रेश करंट विंडोज। आपने देखा होगा कि एफ फाइव दबाते रहते हैं, दबाते रहते हैं, रिफ्रेश, रिफ्रेश करते रहते हैं। तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है, स्टार क्वेश्चन है, क्योंकि बहुत ज्यादा यूज होता है ये, इसलिए।
F6 जो है shift focus in Windows Explorer, उसके लिए यूज होता है। F7 मैंने बताया था आपको स्पेलिंग के लिए यूज होता है ना, F7 का जो बताया था उसमें F10 आता है, फिर active activates menu bar option, इसके लिए यूज होता है। Alt plus F F six अगर हम दबाएंगे तो switch between current programs Windows, उसमें स्विच करने के लिए यूज होता है। ऑल्ट प्लस एंटर अगर दबाते हैं तो ओपन प्रॉपर्टीज डायलॉग, अगर प्रॉपर्टी डायलॉग हमें खोलना है तो उसके लिए ऑल्ट प्लस एंटर दबा दो, और ऑल्ट प्लस अगर स्पेस दबाते हैं तो system menu for current video, इसमें सिस्टम मेन्यू खुल जाता है ऑल्ट प्लस एफ फोर से, और ऑल्ट प्लस एंटर से आपकी प्रॉपर्टी डायलॉग, जो प्रॉपर्टीज होती है किसी भी चीज़ की, जैसे आपको पता करना है कि वो कितने जीबी कितने एमबी की है, उसमें किस डेट में खींची गई है, उसकी लेंथ कितनी है, सारी चीज़ जो भी प्रॉपर्टीज होती है किसी भी फाइल की, उसके लिए आप control plus alt plus enter दबा सकते हैं। और अगर सिस्टम मेन्यू आपको चेक करना है तो सिंपल सा alt plus space. That's all for today guys, I hope you like the video. आज की वीडियो थोड़ी सी डिस्टर्ब रही, जितना अच्छे से मैं इसको और अच्छे से एक्सप्लेन कर सकता था वो नहीं कर पाया, क्योंकि मेरे को चीज़ें थोड़ी सी ना, मेरे अंदर एक कीड़ा है, परफेक्शनिस्ट वाला कीड़ा होता है ना, वो है। आज मैं थोड़ा सा डिस्टर्ब भी रहा क्योंकि आवाज़ वगैरह मुझे पसंद नहीं है जब बनती है वीडियो, तो सॉरी फॉर that. लेकिन जितना कंटेंट मैंने प्रोवाइड किया वो अच्छे से उसके नोट्स बना लेना। आने वाले टाइम में कंप्यूटर की भी पांच वीडियो हो जाएंगी हमारी, तो उसके बाद एक कंप्यूटर का भी टेस्ट रख लेंगे। जैसे इस हफ्ते आपका करंट अफेयर्स का किसी भी दिन सरप्राइज टेस्ट हो सकता है। ओके, ठीक है जी, जय हिंद। आज के लिए इतना ही है। अब मॉर्निंग आपकी मिलेंगे आपकी दिव्या मैम की क्लास सुबह नौ बजे। Bye everyone, take care.